कहीं इसमें गंदा पानी ना हो तो बोले चलो थोड़ा बहती हुई जलकी धार से भर लूँ और जैसे दसरत उधर से बान को रखाए प्रतिंच्या पर और इधर स्त्रमण जो शर्यू में प्रवेश करता है जो ही कब कब की आवाज सुनी दसरत ने सोचा कोई इम्रग प्रवेश कर रहा है और जैसे स्त्रमण ने अपने घड़े को डुबोना सुरू किया जो ही भखबख की आवाज आई जब शर्यू नी जले पात्रे डुबाया तब दसरत ने बाने चलाया छोडो बानी लगो उर जाई सर्वने तुरती गवो दिल खाए मेरी माता बेहनो मारा दसरत ने बान चोड़ा बान जाकर के स्त्रमण कुमार के हर्दय में लगा एकड़म स्त्रमण कुमार चीट पड़ा मा अरे सर्वन मारी गए हैं सर्यू की तराई मा नीर की भराई माना सर्वन मारे गए हैं सर्यू की तराई मा नीर की भराई माना सर्वन मारी गए हैं सर्यू की तराई मा नीर की भराई माना सर्वन मारे गए हैं सर्यू की तराई मा नीर की भराई माना सर्वन भरन गए हैं सर्यू की तराई मारे गए हैं सर्यू की तराई मारे गए हैं सर्वन मारे गए हैं सर्यू के तराई मा नीर की भराई माना सर्वन मारे गए हैं सर्यू की तराई मा नीर की भराई माना सर्वन मारे गए हैं सर्यू की तराई मा नीर की भराई माना अब बहुत बहुत भाई हमारे कारागार मंतरी राही दी काग्मन हुआ है वाँ भाई हमारे तो बड़े पुराने संबरकी है शर्वन मारे गईने सर्यों की तराई माना नीर की भराई मारे गईने सर्यों की तराई माना मेरी माताओं वहनो आज महराद दसरत शर्मन कुमार के जैसे हर्दी में बान लगा एक दम जो है दसरत जैसे रोने की आवाज सुनी एक दम दसरत दोल पड़े और दसरत नी जाकर के सर्मन को अपने दोनों हाथों पर उठाया सर्मन को जैसे अपने हाथों पर उठाया देखा क्या एक नौजवान इसके हर्दी में बान लगा हुआ है एक नौजवान के हर्दी में बान लगा हुआ है मेरी माताओं भेनों बेटियों ये बहिया जड़ा थोड़ा मंच से तरह पहला संपर्ख हुआ था भाई यहां एक में अब तो हमारे निता जी कारागार मंत्री और अब की बार में सबसे बड़े वाले मंत्री बने हम यह यह आसिरवात ब्यास से दे रहे हैं बोलिये गुमिंद भगवान की बोलिये युद्याधाम की एक पार जेकारा लगाए किसके तेल से बोले बोलिये जैसरिरों मेरी माताओं बेहनों बेटियों महरा दसरत स्टर्मन के हर्दे में जब पान लगा महराज दसरत अपने हाथों से स्टर्मन कुमार को उठाया और स्टर्मन कुमार को अपने हाथों से लाकर के दसरत देखो शर्यू के किनारे बिठाला स्टर्मन कुमार कहने लगे महराज आप कौन हो दसरत बोले आप कोन हो स्त्रमन कुमार बोले नहीं महाराज आप बताओ दसरत कहने लगे ओर दसरत तु पोली मैं आवद पती राडा दसरत तु कहलाता हूं करने तो सिकारी सुनो बेटा और हम भाई राही जिसे एक मिनट इधर आजाए एक मिनट के लिए यहां तोड़ा भागवत भगवान का परसाद आपको अरपन कर दें यह परसाद है यह जैमाल है मतलब जैवाली माला है बहुत बहुत आसरवाद है दसरत पोली देश कमरला हूं मैं अवधी पती तो पाया हूं यह तसरत नाम मेरा सुन लूं करनी सिकार में आया हूं मेरी माताओ बहनो स्तरमण ने कहा महराज आप कोन हो दसरत पोली मेरा नाम दसरत है और मैं अयोत्या का राजा हूं माताओ स्तरमण कुमार के आँखों में आसो निकला है मामा औरे मामा दसरती तुन काहे को मारो तीर कोन कताबं मों से में तो भरने आया दीर ओरे मामा गसरती तुने काह कुमारो तीर कौन ठता भईमों से में तो भरने आया नी ओरे मामा गसरती तुने काह कुमारो तीर कौन ठता भईमों से में तो भरने आया नी तुरे मन रोने लगा माता पिता है मेरे जना मूग के अंधे ती रत कराऊं उनको बिठा गर के कंचिंधे माता पिता है मेरे जना मूग के अंधे ती रत कराऊं उनको बिठा कर के कंचिंधे माता पिता है मेरे जना मूग के अंधे ती रत कराऊं उनको बिठा कर के कंचिंधे उन दोनों की मामा तुने फोड़ी दई तक दीरे ओन कता भईमों से बेतो भरनी आया नी कुरी मामा तसरत तुने का ई खुमारो ते ओन कता भईमों से बेतो बिठा कर के कंचिंधे आया नी ओरे मामा दसरते उनकाए कुमारों दे ओर नकता विमों से उनकावर ने आया है और और सुरे सुरे सुराही जी कारागार राजमंत्री जी के द्वारा एकिस सो मुद्राओं का ये सहयोग सर्दासुमन अर्पण हुआ है श्रीलच्विनार महायक में भगवान ब्रमदेव आवासे मंगल कामनाई परमात्मा की क्रपादर्शी बनी रहे